अगला और जो लास्ट केस हमारा है वो है पोजेसिव केस पोजेसिव केस को हम हिंदी में संबंध कारप भी कहते हैं संबंध कारप इसकी डेफिनेशन है अनाउन इन पोजेसिव केस इस पोजेसर ऑफ फिंग पोजेसर मने किसी चीज का होना किसी चीज से किसी चीज का संबंध होना जैसे एक्जाम्पल से आपको बहुत क्लियर हो जाएगा बॉइज शर्ट लड़के की शर्ट अगला है गाएं का दूद इसके बाद अगला है लॉइन्स रोर शेर की दाहाड तो इसका संबंध शर्ट का संबंध किस से है लड़के से दूद का संबंध किस से है गाएं से दाहाड का संबंध किस से है लॉइन से तो इनका संबंध इससे है इसे हम पोजेसिव केस कहते हैं अब हम देखेंगे कि possessive case हम कैसे form करते हैं सबसे पहला जो इसका rule है by adding apostrophe s in a singular noun singular noun आपको पता ही है कौन से होते हैं जिसे boy एक लड़का तो जब हम boy's pen कह रहे हैं तो यहाँ पर हम एक apostrophe s इसको हम apostrophe बोलते हैं तो इसका क्या मतलब हो गया लड़के का pen तो एक लड़के की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने क्या add किया apostrophe s girls frog यहाँ पर भी एक लड़की का frog अगर हम plural noun के case में देखें तो हम apostrophe s कहाँ पर add करेंगे उन ही nouns में जो की plural बनते time जिनके पीछे last जो alphabet है वो s नहीं होता not s not ending in s जैसे men man का हमने शुरू में किया था plural क्या होता है men तो यानि यहाँ पर s नहीं आया तो इसका हम कैसे बनाएंगे men's shirts आदमियों के लिए shirts women's rings औरतों के लिए उंगूथिया children's park बच्चों के लिए park उसके बाद अगला है वो plural nouns जिनके पीछे s आता है जैसे boy boys plural क्या है boy का boys पहले ही इसके पीछे s है तो यहाँ पर हम सिर्फ apostrophe ही लगाते हैं जैसे boys बस ये apostrophe school, लडकों का school girls playground लडकियों का खेल का मैदान अगला जो इसका rule है वो है English classical names ending with s English भाषा में कुछ ऐसे नाम जो जिनके पीछे पहले ही ऐसा आता है जैसे John Keats एक बहुत famous poet है ये तो Keats poetry Keats की poetry Archimedes principle ये एक विज्ञानिक थे जिनोंने एक सिध्धान्त दिया था तो इनके पीछे भी नाम के पीछे पहले ही ऐसा है तो हम यहां पर सिर्फ apostrophe लगाते हैं Archimedes का सिध्धान्त principle माने होता है सिध्धान्त इसके बाद अगला है the last word in a noun और title made of several words ऐसी sentence या ऐसा जो title हो जिसमें कि काफी सारे nouns हो जैसे the mayor of Delhi तो last word में हम apostrophe लगाएंगे residence देली के mayor का घर यहां पर आप mayors नहीं करेंगे इसको यह गलत हो जाएगा आपका हम यहां पर यहां पर apostrophe लगाएंगे last word में इसी तरह the government of India's order तो last word यहां पर India's आया तो यहां पर लगाएंगे government में apostrophe हम नहीं लगाएंगे अगला जो rule है the second noun when the nouns are in apposition apposition word का मतलब होता है कि pass ने placed near यानि noun के pass हुँदी में हम उसको कह सकते pass अब यहां पर example से आपको clear हो जाएगा जैसे अनिल the doctor's father एक noun अनिल हो गया दूसरा हो गया यह doctor तो जो apposition में noun होगी वहां पर हम apostrophe लगाएंगे अनिल the doctor's father died yesterday इसी तरे अगला example देखिए कपिल the captain's कपिल की ही यह qualification है captain's century तो captain की century खेलने से turned the match in favor of India तो यह दोनों क्या होगे noun in apposition thank you